राहुल गांधी को ईडी के समक्ष आज एक बार फिर से पेश होना है। कल 10 घंटे की पूछताछ हुई थी। Pradeep Tamta कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जो हैं कांग्रेस मुख्यालय पहुंच रहे हैं। सर, एक बार फिर से समन किया गया है राहुल गांधी को, किस तरह से देखते हैं?
देखिए, सारा डेमोक्रेसी का तमाशा देखिए, एआईसीसी का हमारा चौबीस अकबर रोड है, यहाँ हमको पार्टी से द्वारा बुलाया जा रहा है, पुलिस तक क्या कहते हैं मेंबर पार्लियामेंट को अंदर आने के लिए। और ये डेमोक्रेसी का कल बारह घंटे रात साढ़े ग्यारह बजे उनको वहाँ से पूरी तरह के एक तरह से ये कहें कि लोकतंत्र नाम की अब कोई संस्था भी इस देश में नहीं बचने जा रही है। ईडी इस तरह से लग रही है कि जो भारतीय जनता की चुनाव मैनेजमेंट कमेटी के नाम से कोई केस नहीं बनता है। इससे पहले भी क्या कहते हैं, आप हमारे ट्रेजरर थे स्वर्गीय मोतीलाल वोरा जी, उनको आप क्या कहते हैं ईडी ने समन किया है। हमारे क्या कहते हैं सीएलपी लीडर रहे आप राज्यसभा में अपोजिशन के लीडर खड़गे साहब, उनको आपने समन किया। और कल रात पूरे दिल्ली के अंदर और देश के अंदर तो तमाशा भारतीय जनता पार्टी का, ये लोकतंत्र के, के लिए अच्छी बात थी। और हमारा साफ मानना है कि हम लोग इस तरह के दबाव में राज में हम झुकेंगे नहीं, हम सत्य और ईमानदारी की लड़ाई लड़े हैं। राहुल गांधी जी का संघर्ष कोई व्यक्तिगत पर्सनल संघर्ष नहीं है, ये इस देश के लोकतंत्र को बचाने का संघर्ष है। अब तो जुडिशरी की भी इस देश में कोई जरूरत नहीं लगा, जब बुलडोजर ही सारे काम करने लग गए हैं।
लेकिन सर, बीजेपी की तरफ से ये आरोप लगाया जा रहा है कि आप लोग जो हैं प्रदर्शन जो कर रहे हैं वो एक पार्टी के संपत्ति को बचाने के लिए कर रहे हैं, ना कि देश के लिए कर रहे हैं।
नहीं, ये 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 बताए कि कहाँ आज तक ईडी ने पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में ईडी ने इस केस को फाइनल कर कह दिया था कि कोई चार्ज नहीं बनता है। सवाल है 2015 के बाद नए सिरे से इसको कहाँ ट्रांजिशन हुआ, नेशनल हेराल्ड है और जिसको क्या कहते हैं, और कांग्रेस का एक पुराना रिश्ता है, स्ट्रगल है, नेशनल हेराल्ड, कौमी आवाज़ नौजवान इस देश की आज़ादी के संघर्ष के प्रतीक है, लोगों की आवाज़ के प्रतीक है, और ये दोनों को आप एक दूसरे से अलग थलग नहीं कर सकते हैं।
सर, कल भी कई नेताओं को आपको खुद दिल्ली पुलिस ने हिरासत में लिया था। पी चिदम्बरम को चोट आई है, प्रमोद तिवारी को चोट आई है, कई नेताओं को चोट आई है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि हमने किसी भी तरह का बल का प्रयोग नहीं किया, अगर कहीं पे कुछ हुआ, अगर कोई शिकायत मिलती तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि Chidambaram is a renowned figure, वो देश के गृह मंत्री तक रह चुके हैं, देश के और दुनिया के लोग उनको जानते हैं, और उनके साथ जो ऐसा बना, हमारे क्या कहते हैं जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन, उनका हेयर लाइन फ्रैक्चर हुआ। तो मैं इसमें कल की जो विरोध, अपने लोकतांत्रिक विरोध को करने के लिए जो पुलिस ने जो हथकंडे अपनाए वो दुनिया जाना है, इसलिए वो उसको किसी तरह क्षमा नहीं कर सकता और दिल्ली पुलिस को ऐसे अधिकारियों के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए।
चलिए, हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। तो साफ तौर पे ये थे Pradeep Tamta, जिनका ये कहना है कि साफ तौर पे इस तरह से दिल्ली पुलिस ने बर्ताव किया कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के साथ, वो गलत है। आज भी इसी तरह का प्रदर्शन और विरोध जो है जारी रहेगा। कैमरा पर्सन रोहित के साथ अवैस उस्मानी, BHARat SAMACHar, दिल्ली।